सरसों के तेल में ऐसी दो चीज़ मिला लें कि आपके कंधे जितने बाल ज़मीन को छुएंगे, सफ़ेद बाल हो, बाल झड़ते हो, बाल बहुत ज़्यादा रूखे हो या बाल बहुत ज़्यादा बेजान से हो गए हैं, ऐसी दो चीज़ मिला लेंगे ना कि आप जन्म जन्म तक इस तेल की तारीफ करते रहेंगे। तो इस पावरफुल तेल को बनाने के लिए यहाँ पे एक छोटा पैन ले लीजिए, इसको लो फ्लेम पे रखना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सरसों का तेल। सरसों का तेल हमारे बालों की रीग्रोथ के लिए, हमारे बालों के कालेपन के लिए, बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, बाल कंधे तक ही हैं पर बढ़ नहीं पा रहे हैं, उन सब के लिए सरसों का तेल बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और सरसों का तेल पुराने ज़माने से भी चला आ रहा है, तो इसलिए यहाँ पे मैं एक कटोरी सरसों का तेल इसमें ऐड करूंगी। अगर आप सरसों का तेल नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आप इसमें कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चाय पत्ती, जो कि हमारे बालों को नरिश करके, यानी कि जो स्कैल्प होते हैं, रूट्स होते हैं, उनको नरिश करके, बूस्ट करके हमारे बालों को रीग्रोथ करती है और हमारे बालों का झड़ना रोकती है। जब तक हमारे बाल झड़ना बंद नहीं होंगे तब तक आपके बालों की जो रीग्रोथ है, आपके बालों की जो लंबाई है वो नहीं बढ़ेगी। तो सबसे पहले आपको अपने बालों का झड़ना रोकना पड़ेगा। उसके लिए चाय पत्ती बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और इसका पानी भी बहुत फ़ायदेमंद होता है चाय पत्ती का, क्योंकि आपके बालों को स्ट्रॉन्ग बनाती है, रस्सी जैसा मजबूत बनाती है। तो इसलिए यहाँ पे मैंने एक पूरी चम्मच भर के चाय पत्ती इसमें ऐड की है। कोई भी तरह की चाय पत्ती है, मसाले वाली है, बिना मसाले की है, आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। अब आपको सबसे पहले इस चाय पत्ती को इस तेल में अच्छे से पका लेना है ताकि इसकी सारी जो गुडनेस है, अच्छी अच्छी प्रॉपर्टीज़ है, इस तेल में आ जाए। अब आपको लेना है इसमें प्याज। जब दो मिनट आप इस चाय पत्ती को तेल में पका लेंगे तो दो मिनट के बाद आपको जो चॉप्ड प्याज करके छील लेना है प्याज को और बारीक बारीक काट करके इस तेल में ऐड कर देना है। ये आपके बालों को रीग्रोथ करने का काम करती है। अगर स्कैल्प में इन्फेक्शन हो गया है, इसके वजह से बाल बढ़ नहीं पा रहे हैं, या फिर जो हेरिडिटरी होती है कि आपकी जो मदर की हेरिडिटरी है वो आप में भी आ गई है, उसके वजह से भी बाल बढ़ नहीं पाते हैं, पतले और बेजान हो जाते हैं, तो उसको ख़त्म करके आपके बालों को लंबा करने में ये जो अनियन का काम होता है। तो यहाँ पे मैंने आधा अनियन चॉप्ड करके भी डाला है और इसके जो छिलके हैं वो भी डाले हैं, क्योंकि इसमें कैल्शियम फॉस्फोरस इतनी ज़्यादा मात्रा में होता है जो कि हमारे बालों को नरिश करके जो पोषण की कमी होती है उसको वो प्रदान करता है। अब आपको इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छे से पका लेना है जब तक ये दोनों इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल इस तेल में काले ना हो जाएं। पर इस तेल को आपको बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है, तो आपको टाइम लग जाएगा छः से आठ मिनट। जब तक आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप ये वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मुझे भी पता चले कि ये जो वीडियो है आपको कहाँ से, कौन से शहर से मिल रही है, और आप अपना नाम भी इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
तो हम यहाँ पे आठ मिनट के लिए इस जो ऑयल है इसको अच्छे से पका लेंगे। किस तरीके से लगाना है, कितने टाइम तक स्टोर करना है, कैसे मसाज करनी है और किस टाइम पे लगाना है, सब इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो आप वीडियो में बने रहें। इस तेल को आठ मिनट पकाने के बाद फ्लेम से उतार लीजिए और ठंडा होने के लिए रख दीजिए। ठंडा होने के बाद आप इस तेल को देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है। यही आपके बालों की लंबाई, आपके बालों का कालापन, झड़ना सब कुछ ख़त्म करेगा और आपके बालों को लंबे और सुंदर बना देगा। तो यहाँ पे मैं इस तेल को छानूंगी, तो आप इसको कांच की बॉटल में छान करके स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बाउल में छान रही हूँ और सारा तेल इसमें मैं छान दूंगी। मैं यहाँ पे मैंने एक कटोरी लिया था, तो यहाँ पे आधी अपॉन कटोरी के करीब ये तेल हमारा बनके तैयार हो गया है। अब जब प्याज और चाय पत्ती थी ना, उसको कर देना है अलग। अब इस तेल को लगाना कैसे है ये अच्छे से सुनना। ये तेल आपको हफ्ते में दो बार लगाना होगा, ध्यान से सुनना, दो बार लगाना है और रात में सोने के टाइम पर ही लगाना है। जब तक ये तेल आपके स्कैल्प में, रूट्स में नहीं जाएगा तब तक ये अच्छे से काम नहीं करेगा। तो उसको थोड़ा टाइम दीजिए, पूरी रात लगा रहेगा, तभी आपके बालों को अच्छी सुंदरता मिलेगी, आपके बालों की लंबाई होगी, आपके बालों का कालापन होगा। पूरे बालों में लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ तेल आपके बालों के स्कैल्प में जाना बहुत ज़रूरी है। स्कैल्प में आठ से दस मिनट मसाज ज़रूर करें और मसाज करने के बाद बालों को गूंथ करके, जो चोटी करते हैं ना, गूंथते हैं, गूंथ करके सो जाइए। गूंथने से आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी, आपके बाल मजबूत और रस्सी जैसे मोटे होंगे। इसके साथ ही ये जो रेमेडी मैंने बताई है, कोई भी जनरेशन का लगा सकता है। अगर छोटी लड़की जिसकी एज कम है वो भी इस तेल को आसानी से लगा सकती है। अगर आपको ये पावरफुल ऑयल पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बाय बाय, thank you.